परिचाए हरून, तुम्हें पिछले वर्ष विज्ञान में कितने प्रापतांक मिले थे? सेर, 72 प्रापतांक मिले थे और गणित में? 84 सेर विज्ञान में 72 और गणित में 84 ठीक है शद्धा, अब तुम मुझे बताओ तुम्हें गणित और विज्ञान में कितने प्राप्तांक मिले थे? सर, मुझे विज्ञान में 86 और गणित में 85 प्राप्तांक मिले थे ठीक है, विज्ञान में 86 और गणित में 85 पतीक, अब तुम मुझे बताओ सर, विज्ञान में 66 और गणित में 72 ठीक है, क्या तुम देख सकते हो, कि मैंने तुम्हारे प्राप्तांकों को इस कोश्ठक में लिखा है? ये क्या दर्शाता है? कोई भी एक बताओ ठीक है, मैं ही बता देता हूँ, ये आवियु के रूप को दर्शाता है, आज हम जानेंगे कि आवियु और उसकी संक्रियाएं क्या होती हैं, तो आओ, शुरू करते हैं उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आवियु को परिभाशित करना आवियु की कोटी की व्याख्या करना विभिन प्रकार के आवियु को लिखना चुन्ने आवियु को परिभाशित करना आवियु की समानता को समझना आवियु के योग को समझना आव्यू की परिभाशा एक आव्यू इस्तंभों तथा पंग्तियों में आकड़ों को वैवस्थित करने का एक तरीखा है एक आव्यू को कुष्ठकों के भीदर लिखा जाता है एक आव्यू के प्रतेकपत को एक प्रविष्ठी कहा जाता है इस आव्यू की तरफ देखिए, इसमें दो पंक्तियां तथा तीन स्थम्भ हैं निम्न आव्यू की प्रविष्टियां हैं दो, घटा पांच, दस, घटा चार, उननीस और चार आव्यू की कोटी एक आव्यू की कोटी, एक दिये आव्यू की पंक्तियों और स्थम्भों की संख्या को दर्शाती है संखे से एक आव्यू की कोटी पंक्तियों की संख्याओं, गुणा स्थम्भों की संख्याओं के द्वारा सी जाती है यहां आप चिनांकित पंग्तियों तथा स्तंभों सहित उसी आवियो के दो चितरों को देख सकते हैं इस आवियो की कोटी दो गुणा तीन है अर्थात दो पंग्तियां गुणा तीन स्तंभ आवियो संकेटन आवियो में एक प्रविष्टी की पहचान करने के लिए स्तंभ के बाद हम केवल संबंधित प्रविष्टी की पंग्ति का एक पदांक लिखते हैं आवियो ए में जूतिये पंग्ति तथा स्तंभ की एक प्रविष्टी को निरूपित करने के लिए हम ए दो तीन के लिखते हैं। ए दो तीन पंग्ती संक्या दो तथा तंब संक्या तीन इंगत करता है। तंब और पंग्ती आवियू इस तंब आवियू यानि कॉलम मैट्रिक्स आवियू जिसमें केवल एक इस्तंब होता है इस्तंब आवियू कहलाता है। इस्तंब आवियू का उधारण ए बराबर इस्तंब हनुसार 21, 17, 9 इस आवियू में तीन पंग्तियां हैं। किन्तु केवल एक इस्तंब है आताहा ये एक इस्तंब आवियू है। इसकी कोटी तीन गुणा एक है, पंक्ती आवियू यानि रो मैट्रेक्स. एक आवियू को पंक्ती आवियू कहा जाता है, यदि उसमें केवल एक पंक्ती हो. उधारनार्थ पंग्ति अनुसार 3,5,1 एक पंग्ति आवियू है क्योंकि इसमें केवल एक पंग्ति है वर्क आवियू तथा विकर्ण आवियू वर्क आवियू एक M गुणा N आवियू, A को वर्क आवियू कहा जाता है यदि M बराबर N हो यानि पंक्तियों की संख्या बराबर स्तंभूं की संख्या हो उधारनार्थ 3 कुणा 3 कोटी वाला A एक वर्ग आव्यू है विकण आव्यू एक विकण आव्यू में विकण के उपर सथा नीचे के सभी अव्यव चूने होते हैं उधारनार्थ B एक विकण आव्यू है अदिश तथा तस्समग आव्यू अदिश आव्यू एक विकण आव्यू जिसमें विकण के सभी अव्यव समान होते हैं अदिश आव्यू कहलाता है इस आव्यू को देखें यह एक समान विकण आव्यवों वाला विकण आव्यू है अर्थात साथ अदिश यह एक अदिश आव्यू है तस्समक आव्यू एक वर्ग आव्यू जिसके विकण के सभी प्रमुक आव्यव एक होते हैं तथा शेश अन्य सभी आव्यव क्योंने होते हैं तस्समक आव्यू कहलाता है तस्समक आव्यू को इकाई आव्यू अत्वा प्रारंभिक आव्यू भी कहा जाता है तस्समक आव्यू को शब्द आई एन कुणा एन से निरूपित किया जाता है जहां एन कुणा एन आव्यू की कोटी को दर्शाता है शून्ने आवियू एक शून्ने आवियू अथवा रिक आवियू वो है जिसमें सभी अव्यव शून्ने होते हैं यहाँ पर एक तीन गुणा तीन शून्ने आवियू है शून्ने आवियू के तीन और उधारण इस प्रकार है शून्ने आवियू को शून्न से नरूपित किया जाता है आवियू की समानता दो आवियू एक समान होते हैं यदि उनकी कोठी समान हो तथा संगत अवियव समान हो दूसरे शब्दों में कहते हैं कि ए एन गुणा M बराबर A I J तथा B P गुणा Q बराबर B I J तब A बराबर B है यदि और केवल यदि N बराबर P M बराबर Q तथा परिसर में सभी I और J के लिए A I J बराबर B I J हो आवियू P तथा Q समान हैं यहां दो अवियव हैं यद्यवी जिनके अवियव समान हैं जो की बराबर नहीं हैं समान आवियू के उधारण दिया गया है कि निम्निलिकित आवियू समान हैं X, Y तथा Z का मान ग्यात कीजिए दो आवियू के लिए उनका परिमान तथा आकार समान होना चाहिए तथा उन्ही स्थानों पर वही मान होने चाहिए यह हम कह सकते हैं A1-1, B1-1 के बराबर होना चाहिए A1-2, B1-2 के बराबर होना चाहिए तथा इसी प्रकार आगे भी एतेव संगत अवियूं को बराबर करके हम निम्न चरूं को हल कर सकते हैं X जमात 3 बराबर 6, X बराबर 3, Y बराबर घटा 1, Z घटा 3 बराबर 4, Z बराबर 7 आवियू का योगफल आवियू का योगफल सभी संगत प्रविष्टियों के योगद्वारा दो आवियूं को जोड़ने की संक्रिया है दो आवियूं को जोड़ा जा सकता है यदि उनकी कोटियां समान हो अर्थात उनके संभों तथा पंक्तियों की संख्या समान हो आईए इन आवियों को जोडते हैं हमें प्रविष्टियों के युक्मों को जोडना होता है तथा फिर अंतिमुत्तर के लिए सरली कृत्ध करना होता है पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति शूर्ने एक दो चार, दूसरी पंक्ती तीन, चार, पांच, अता इसी तरह इसे आगे हल करने पर हमें, पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती शे शे शे, दूसरी पंक्ती बारा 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 प्राप्त होता है. चार, आप जानते हैं, यदि ए तथबी समान कोटी के नहीं हो, तब ए जमा भी परिभाशित नहीं है. उधारण के लिए यदि ए परापर है, पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती दो तीन, दूसरी पंक्ती एक शोन भी परापर है, पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती एक दो तीन, दूसरी पंक्ती एक शोन एक, तब ए जमा भी परिभाशित नहीं है. आवियोग का योगफल समान कोटी वाले आवियोगों के समुझ में बाइनरी यानि दुयाधारी संक्रिया का एक उधारण है सारांश आए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक आवियोगफलनू या संक्रियाओं की एक क्रमित आयताकार सारणी है एक आवियोग जिसमें M पंक्तियां तथा N स्थम्भ होते हैं M गुणा N कोटी का आवियोग कहलाता है A I J M गुणा 1 एक स्थम्भ आवियोग है A I J एक गुणा N एक पंक्ति आवियोग है 1 M गुणा N आवियोग एक वर्ग आवियोग है यदि M बराबर N हो A बराबर A I J, M गुणा M, एक विकन आवियो है, यदि A I J शूने हो, अगर I परावर ना हो, जे के A बराबर A I J, N गुणा N, एक अधिश आवियो है, यदि A I J परावर शूने हो, अगर I परावर ना हो, जे के A I J परावर के हो, ये एक अचराशी है, अगर I परावर जे हो, A बरावर A I J, N गुणा N, एक तस्समक आवियो है यदि A I J परावर एक हो, अगर I परावर जे, A I J परावर शूने हो, अगर I परावर ना हो, जे के एक शूने आवियो के सभी अवियाव शूने होते हैं, A बरावर A I J परावर B I J परावर B है, यदि A तथा B समान कोटी के हो, और आई तथा जे के सभी संभवमानों के लिए ए आई जे पराबर बी आई जे पो